तो hundreds of stars in the pretty sky, खूबसूरत आसमान में सैकड़ों जो है क्या होते हैं, तारे होते हैं। Hundreds of shells on the shore together, on the shore together, shore यानी कि जो समंदर का जो किनारा होता है वहाँ पर सैकड़ों क्या होते हैं, शेल्स होते हैं, अलग-अलग खूबसूरत शेल होते हैं। Hundreds of birds that go singing by, और सैकड़ों जो है क्या होते हैं, बर्ड्स होते हैं जो सिंगिंग करते हुए गाते हुए गुजरते हैं। Hundreds of lambs in the sunny weather, और सनी वेदर में यानी कि धूप निकले हुए एकदम खूबसूरत मौसम में सैकड़ों लैम्प्स यानी कि शीप के जो बच्चे होते हैं, मेमने होते हैं, वो होते हैं। Hundreds of dew drops to greet the dawn, hundreds of dew drops, सैकड़ों ड्यू ड्रॉप्स यानी कि ओस की जो बूंदें होती हैं, शबनम की जो बूंदें होती हैं वो होती हैं। टू ग्रीट द डॉन, किस लिए, जो डॉन यानी कि जो सुबह होती है, सुबह जब दिन निकलता है उसका स्वागत करने के लिए, उसको ग्रीटिंग देने के लिए सैकड़ों शबनम की बूंदें होती है उसका स्वागत करने के लिए। Hundreds of bees in the purple clover, और पर्पल कलर के जो फूल होते हैं क्लोवर, वहाँ पर सैकड़ों मक्खियाँ होती हैं। Hundreds of butterflies on the lawn, और जो लॉन होता है, जो खुला गार्डन टाइप जो होता है, वहाँ पर सैकड़ों क्या होती हैं, बटरफ्लाइज होती हैं, सैकड़ों तितलियाँ होती हैं। But only one mother wild world over, लेकिन पूरे दुनिया में माँ सिर्फ एक होती है। तो ये बहुत ही प्यारी छोटी सी पोयम जॉर्ज कूपर ने लिखी हुई है। इसके पोएट है जॉर्ज कूपर। चलिए इसके।